तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं Samsung का जो माई फाइल है उसमें एक नया अपडेट आया है और कमाल के नए फीचर्स को वहां पर ऐड किया गया है। दोस्तों ये फीचर्स क्या है और कैसे यूज करना है, दोस्तों सबसे पहले बात, इन फीचर को यूज करके आप अपने मोबाइल में जितने भी फालतू की जो स्पेस है उसको डिलीट कर पाएंगे और आपका जो स्पेस है मोबाइल का खाली कर पाएंगे ताकि आप उसको कहीं दूसरी जगह उसको यूज़ कर सकें। दोस्तों इस फीचर को कहाँ मिलेगा, कैसे यूज़ करना है, तो आगे इस वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों इस फीचर के लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको जाना है अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर में या आपको अपने ऐप स्टोर में चले आना है। वहाँ पर जाके आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको सर्च मान लेना है Samsung का माई फाइल, या आप चाहते हैं तो वहाँ अपडेट में भी देख सकते हैं। सबसे पहले आपको उसको अपडेट कर लेना है। अगर आप इसको अपडेट नहीं करेंगे तो आपको वो फीचर नहीं मिलने वाला। तो फर्स्टली आपको उसको अपडेट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर आपको फाइंड करके बता देता हूँ कहाँ मिलने वाला है। आपको यहाँ लिख लेना है Samsung My Files, या माई फाइल्स भी लिख सकते हैं दोस्तों। आप Samsung My Files लिखेंगे, ये वहाँ पर आपको इजीली मिल जाएगा। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, ये मिल गया है। आपको यहाँ पर इसको ओपन करके इसको कर लेना है फर्स्टली अपडेट। अगर आप इसको अपडेट नहीं करेंगे तो आपको ये नया फीचर्स नहीं मिलने वाला है। इसको अपडेट करने के बाद आपको कर लेना है ओपन। तो दोस्तों जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपको इंटरफेरेंस तो बिल्कुल सेम मिलने वाला है। यहाँ पर ये रिसाइक रिसेंट फाइल्स का आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा जो कि पहले नहीं आता था, अब आपको यहाँ पर आगे दिखने लगा है। जो मेन काम का फीचर है उसके लिए आपको जाना होगा यहाँ पर एनालाइज स्टोरेज पे। एनालाइज स्टोरेज पे जाएंगे दोस्तों, इसके लिए मैंने एक डेफिनेटली वीडियो बना रखी है, आप बोल सकते हैं एक अलग से मैंने एक वीडियो बना रखी है जिसके अंदर मैंने एनालिसिस स्टोरेज के बारे में बताया, वो उसका लिंक मैं आई बटन पे दे दूंगा, चाहे तो आप जाके वहाँ देख सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर नीचे आएंगे दोस्तों, जो नया फीचर है यहाँ पर आपको दिख रहा होगा रिसाइकिल बिन, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर देख रहा है रिसाइकिल बिन के नीचे आपको पाँच जी बी का डेटा आपका रिसाइकिल बिन में पड़ा है। यहाँ पर आपको गैलरी का आइकन भी दिख रहा है, जो कि गैलरी में भी इतना डेटा पड़ा है, माई फाइल्स में इतना डेटा पड़ा है, मैसेज इतने डिलीट पड़े हुए हैं और कॉन्टैक्ट इतने डिलीट पड़े हैं। आपको सिंपल यहाँ गैलरी में क्लिक करेंगे तो आपका पूरा डेटा मिल जाएगा, जो कि फालतू की चीज़ें डिलीट पड़ी हुई हैं। माई फाइल्स में जाएंगे तो वो डेटा मिल जाएगा जो डिलीट है। तो आप यहाँ से इजीली फाइंड कर सकते हैं जितने भी आपके फालतू के रिसाइकिल बिन में डेटा पड़ा है, और आप यहाँ से उसको इंडिविजुअल डिलीट करके अपनी मेमोरी को फ्री कर देंगे, जो कि आपको बाद में बहुत काम आने वाला है। उसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे, आपको एक और ऑप्शन मिल रहा है अनयूज्ड ऐप्स का, आपको देखेंगे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अनयूज्ड ऐप मिलेगी, जो कि आपने तीस दिन से ऐप को नहीं खोला होगा और कितनी वो मेमोरी खा रही है वो एक एक चीज़ आपको यहाँ पर डिटेल में मिल जाएगी। लाइक आप देखेंगे मैंने अनयूज्ड ऐप को खोल लिया है, तो सबसे पहले आपको दिख रहा होगा सैम्पल ग्लो Samsung ग्लोबल गोल्ड दो की दो सौ एक एम बी खा रही है मेरी। तो ये ऊपर से लेके नीचे मतलब सबसे ज़्यादा जो सबसे ज़्यादा जो मेमोरी खा रही होगी ऊपर दिख रहा होगा, और सबसे कम जो आ रहा होगा वो नीचे पूरी शॉर्ट करके आपको बता रहा होंगे। अगर आपको इनमें से कोई भी ऐसी ऐप लगती है जो आपको फालतू डिलीट है, लाइक ये मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ, ये मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ, तो जो जो आप यूज़ नहीं कर रहे हैं आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से अनइंस्टॉल कर देंगे तो आपकी वो मेमोरी वहाँ पर खाली हो जाएगी और जिसका आप यूज़ कर सकते हैं आगे। मैं आपको मेमोरी यूज़ करके ही बता देता हूँ मेमोरी कितनी भरी थी और रिसाइकिल बिन का डेटा भी डिलीट करके आपको पता लग जाएगा कि आपको इसमें डेफिनेटली फ़ायदा होने वाला है इस फीचर से, क्योंकि आपको पता नहीं होता कि कहाँ कहाँ रिसाइकिल बिन पड़ा है और वहाँ जाके वो देखता है। बट माई फाइल्स में आप पूरा कंबाइन करके दे सकते हैं जहाँ जहाँ आपने रिसाइकिल बिन में डिलीट करा है। अगर आपने मैसेज में कुछ डिलीट नहीं करा तो वो नहीं दिखाएगा, अगर कॉन्टैक्ट डिलीट नहीं करे वो नहीं दिखाएगा। तो आपके पास नहीं दिख रहा है तो समझ लिया आपने वहाँ से कुछ ऐसा कोई रिसाइकिल में पेंडिंग नहीं पड़ा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर मेरे पास 89% की मेरी मेमोरी यूज्ड है, जिसमें से मेरे पास 57 पूरा भरा हुआ है। अब मैं यहाँ से आपके सामने रिसाइकिल बिन का जो भी डेटा है मेरा पूरा यहाँ से मैं डिलीट कर देता हूँ। तो लाइक मैं यहाँ गैलरी में चला गया और यहाँ से मैंने इसको कर दिया एम्प्टी। तो मैंने यहाँ से पूरा एम्प्टी कर दिया रिसाइकिल बिन को। रिसाइकिल बिन डिलीट होने के बाद वो भी पूरा वहाँ से डिलीट डिलीट हो जाएगा। वहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों यहाँ डे वाइज भी बता रहा है कितने डेज से पेंडिंग है, 28 दिन या 28 दिन से कम का है। तो ये सब चीज़ें आपको दिख रही होगी, जिसमें से 119 मेरे पास डेटा पेंडिंग था। अब ये मैंने यहाँ से डिलीट हो गया है। यहाँ डिलीट होने के बाद आप देखेंगे यहाँ से डिलीट हो गया और वहाँ से गैलरी हट जाएगी। जब आपने गैलरी पूरी हटा दी होगी तो वहाँ से पूरा हट जाएगा। अब आपको गैलरी का डेटा यहाँ पर नहीं दिखेगा, क्योंकि आप देख रहे हैं अब गैलरी आपको नहीं मिल रही है। माई फाइल्स में जाएंगे तो माई फाइल्स में ही पड़ा है, तो आपको यहाँ से इसको भी डिलीट कर देना है, तो ये भी डेटा हट जाएगा। तो अब आप अब देखेंगे आपकी मेमोरी कितनी खाली हो गई है। पहले 89 थी, अब 81% यूज़ है, मतलब कि 8% की मेमोरी आपकी फ्री हो गई है। पहले 57 करके कुछ जीबी फ्री भरा हुआ था, अब 52 जीबी भरा हुआ है, मतलब आपके पास स्पेस अच्छा खासा हो गया है। तो इस फीचर का यूज़ करके आप अच्छे से उसको यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूंगा। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा और यहाँ पर मैं आपको स्क्रीनशॉट लगा के भी दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों thank you.